So hello students, हम इस फर्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे क्लास एलेवेंथ का chapter number nine. So let's start with with the introduction that that is कि ट्रेड का मतलब होता है चीज़ों का एक्सचेंज करना। मीन्स आप गुड्स बेच रहे हो, कोई सामान बेच रहे हो, उसके सामने आप पैसा ले रहे हो, और आप कोई सर्विस बेच रहे हो, उसके सामने आप पैसा ले रहे हो, इसको बोलते हैं ट्रेड या बिजनेस। ज़्यादातर ट्रेड का जो ऑब्जेक्टिव होता है हम पहले से जानते हैं, ट्रेड और बिजनेस का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, प्रॉफिट बनाना, ठीक है, और कस्टमर को गुड्स और सर्विस प्रोवाइड करना। अब इंटरनल ट्रेड का मतलब कि एक कंट्री के बाउंड्री के अंदर ही अगर लेन देन हो रहा है सामान का या फिर सर्विस का एक कंट्री की बाउंड्री के अंदर, तो हम उसको बोलेंगे इंटरनल ट्रेड। और यही आपका चैप्टर है, हमारा जो चैप्टर है वो यही है। क्योंकि देखो हर एक कंट्री में अलग-अलग जगह अलग-अलग चीज़ उगती है, ठीक है। भगवान ने या फिर नेचर ने इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया है चीज़ों का कि हाँ हर जगह, फॉर एग्जांपल अगर हरियाणा में ज़्यादा वीट होता है तो ऐसा नहीं है कि यूपी में भी उतना ही वीट होता है, हर जगह अलग-अलग चीज़ का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है या फिर ग्रोथ ज़्यादा होती है। तो इसीलिए बिजनेस ज़रूरी है, इक्वल हर जगह को इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए, हर वेल्थ को जो भी नेचर ने वेल्थ दिया है उसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, हर जगह वो इक्वली मेंटेन रहे, इक्वली पाया जा सके, इसके लिए हम बिजनेस करते हैं। नाउ इंटरनल, इंटरनल ट्रेड का मीनिंग दिया, करेंसी, पैसे, वेट, वजन, मेजरमेंट कितना है कितना नहीं है, ट्रेड प्रैक्टिस, जो ट्रेड प्रैक्टिस मतलब बिजनेस कैसे करते हैं यहाँ के लोग, और यहाँ का जो लीगल मैटर्स है ये इंटरनल ट्रेड में कॉमन होता है, क्योंकि अब कंट्री के अंदर है इंटरनल ट्रेड, तो करेंसी भी सेम होगी। हम जो यहाँ पे वेट कंसिडर करते हैं किलोग्राम या फिर किलोमीटर जो भी है, वेट यहाँ का किलोग्राम है, ग्राम है, ठीक है, ये भी सेम है। मेजरमेंट में भी हम सेम है, सेंटीमीटर मीटर है। ट्रेड प्रैक्टिसेस भी सेम है, ट्रेड बिजनेस करने का तरीका भी एक ही कंट्री के लोग हैं तो वो सेम होगा। एंड देन लीगल मैटर्स, एक ही कंट्री है तो वो जो लॉ होगा वो भी सेम होगा। नेक्स्ट पेज में यहाँ पे हम देख रहे हैं बाउंड्री के हिसाब से दो टाइप में बिजनेस डिवाइडेड हैं, that is internal trade and foreign trade. And, uh, distribution के हिसाब से डायरेक्ट इनडायरेक्ट, इसमें भी इनडायरेक्ट में wholesale trade and retail trade. Wholesale trade का मतलब होता है कि एक होलसेलर लार्ज क्वांटिटी में प्रोड्यूसर से जो खरीदता है उसको बोलते हैं होलसेलर। और वो थोड़ी थोड़ी, देखो सीधी सी बात है, होलसेलर ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूसर से खरीदेगा और थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में रिटेलर को बेचेगा, ठीक है।
होलसेलर एक लिंक होता है प्रोड्यूसर और रिटेलर के बीच में। प्रोड्यूसर का मतलब होता है गुड्स बनाने वाला। जो प्रोड्यूसर से होलसेलर ज़्यादा क्वांटिटी में गुड्स को परचेस करता है और उसको थोड़े थोड़े क्वांटिटी में रिटेलर्स को बेचता है। जैसे रिटेलर की ज़रूरतमंद के हिसाब से रिटेलर होलसेलर के पास जाके उसे खरीदता है और रिटेलर उससे होलसेलर से खरीद के कस्टमर को बेचता है। यहाँ पे देखो दिया हुआ है producer, then wholesaler, then wholesaler के बाद रिटेलर, रिटेलर के बाद कस्टमर। तो इतने सारे चार चेन के बाद या तीन चैन के बाद कस्टमर तक गुड्स पहुँचते हैं। अब यहाँ पे देख रहे हो आप होलसेलर, प्रोड्यूसर और रिटेलर के बीच में है, तो ये कुछ सर्विस प्रोवाइड करता है होलसेलर किसको, प्रोड्यूसर को, और कुछ सर्विस होलसेलर प्रोवाइड करता है रिटेलर को। अब जो सर्विस प्रोवाइड करता है होलसेलर प्रोड्यूसर को, पहला लार्ज क्वांटिटी में वो ऑर्डर देता है। कौन? होलसेलर प्रोड्यूसर को लार्ज क्वांटिटी में ऑर्डर देता है। सेकंड, अब देखो होलसेलर के पास है ना बहुत सारे अलग-अलग रिटेलर्स आते हैं और रिटेलर्स होलसेलर को, होलसेलर से बात करते हैं मार्केट के बारे में। <coughs> वैसे भी होलसेलर को मार्केट के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज होता है कि कस्टमर को क्या चीज़ चाहिए, रिटेलर्स को कैसा टेस्ट, कैसा प्रेफरेंस, कैसा फैशन लोगों को चाहिए, और वो चीज़ किसको कन्वे, किसको बताता है होलसेलर, प्रोड्यूसर को बताता है। और प्रोड्यूसर को फिर करंट जो प्रेजेंट मार्केट सिचुएशन है वो पता चलती है और, और उस हिसाब से प्रोड्यूसर गुड्स को बनाता है। थर्ड क्या है, freedom from the storage of goods. देखो प्रोड्यूसर ने तो बना दिया गुड्स, ठीक है, लेकिन आपको उसको स्टोर तो करके रखना पड़ेगा ना। लेकिन ये तो पहले ही ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूसर से ले लेता है, तो प्रोड्यूसर तो फ्री हो जाता है, उसको गुड्स स्टोर करने का ज़रूरत नहीं होता, क्योंकि प्रोड्यूसर से ज़्यादा क्वांटिटी में होलसेलर ले लेता है गुड्स और वो अपने स्टोर, अपने स्टोर हाउस में स्टोर करके रखता है। तो होलसेल, इसीलिए जो प्रोड्यूसर है वो फ्री हो जाता है गुड्स को स्टोर करने के लिए। From the worry of sales, goods बिकेंगे कि नहीं, कितने बिकेंगे, कब बिकेंगे, ये प्रोड्यूसर को टेंशन होता तो है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी किसने खरीदी है, होलसेलर ने, और होलसेलर ने क्वांटिटी खरीदी है तो होलसेलर तो सेल करेगा ही कैसे ना कैसे, तो उसको सेल करना ही है। तो यहाँ पे प्रोड्यूसर को कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे होलसेलर ही गुड्स बेचेगा। Six, fifth is relief in capital. देखो होलसेलर कभी कभार क्या करता है, एडवांस में पेमेंट दे देता है, जो वो चीज़ खरीदने वाला है प्रोड्यूसर से उसको एडवांस में पेमेंट दे देता है। तो प्रोड्यूसर को भी तो थोड़ा <coughs> थोड़ा रिलैक्सेशन रहता है ना कि पैसे का ज़रूरत है तो उसको मतलब थोड़ा रिलैक्सेशन रहेगा कि हाँ चलो होलसेलर ने थोड़े पैसे दिए हैं, अब हम उसका यूज़ करके प्रोडक्शन कर सकते हैं या प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। तो उसके लिए कैपिटल में भी, पैसे में भी उसको थोड़ी चिंता कम रहेगी। फ्रीडम फ्रॉम द रिस्क. अब प्रोड्यूसर ने तो गुड्स को स्टोर किया ही नहीं है, गुड्स को स्टोर तो किया है होलसेलर ने, तो गुड्स को अगर स्टोर किया है तो उसका देखभाल या उसकी चिंता करने की ज़रूरत किसकी, किसकी, किसको रहेगी? होलसेलर को रहेगी। रिस्क जो होगा, गुड्स ख़राब हो गया तो ठीक है, चोरी हो गया तो कुछ भी हो सकता है, तो ये रिस्क जो रहेगा ये किसके ऊपर रहेगा? होलसेलर के ऊपर। तो यहाँ पे प्रोड्यूसर उससे भी फ्री हो गया कि नहीं? आया समझ में? अब होलसेलर कुछ सर्विस दे रहा है रिटेलर को। अब देखो होलसेलर खरीद के रखता है लार्ज क्वांटिटी में, जब भी जब रिटेलर को ज़रूरत पड़ती है, रिटेलर कौन? जो हमें दुकान वाले देते हैं ना सामान, वो सारे रिटेलर्स होते हैं। तो रिटेलर को जब गुड्स की ज़रूरत पड़ती है वो उतना क्वांटिटी होलसेलर से खरीद लेता है। आया समझ में? जब जब रिटेलर को रिक्वायरमेंट होती है, गुड्स की ज़रूरत पड़ती है, तब तक वो खरीद लेता है। गुड्स ऑन क्रेडिट, कभी कभार जो होलसेलर है ना वो गुड्स रिटेलर को क्रेडिट पे बेच देता है कि चलो भाई तुम ये गुड्स ले लो, बेच दो, फिर जब पैसा मिलेगा तो उसमें से मुझे दे देना। Third, decrease in advertisement expense. देखो हमने पहले ही देख लिया कि ज़्यादा एफर्ट कौन डालता है, होलसेलर डालता है एडवर्टाइजमेंट में कि उसका सेल्स बढ़ जाए। तो यहाँ पे रिटेलर को इतनी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती है, उसको एडवर्टाइजमेंट में पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती है। फोर्थ, रीएड्रेसल ऑफ कंप्लेन, मतलब कंप्लेन को सही एड्रेस पे पहुंचाना, सही जगह पे पहुंचाना। <coughs> देखो कस्टमर से डायरेक्ट कांटेक्ट में रहता है रिटेलर, कस्टमर कंप्लेन करते हैं रिटेलर को, रिटेलर कंप्लेन करता है होलसेलर को, और होलसेलर उस कंप्लेन को प्रोड्यूसर तक पहुंचाता है। आया समझ में? फ्रीडम फ्रॉम द रिस्क, सीधी सी बात है, अगर गुड्स स्टोर किया है होलसेलर ने तो गुड्स का रिस्क किसके ऊपर होगा? होलसेलर के ऊपर होगा कि नहीं? उसमें रिटेलर के ऊपर तो होगा ही नहीं ना, क्योंकि रिटेलर ने तो गुड्स होलसेलर से लिया और तुरंत कस्टमर को बेच दिया। सिक्स इज गाइडेंस. के पास मार्केट का बहुत ज़्यादा नॉलेज और एक्सपीरियंस होता है। कभी कभार वो अपना गाइडेंस या नॉलेज किसको देता है? रिटेलर को देता है कि अगर ये वाला गुड्स ज़्यादा कस्टमर को बेचना है तो किस तरीके से बेचना है, क्या करना है, कुछ भी। और रिटेलर कोई भी जो भी उसको प्रॉब्लम है वो होलसेलर से डिस्कस करके होलसेलर से एडवाइस भी ले सकता है। यहाँ पे हमारा होलसेल ट्रेड पूरा हुआ। Now retail trade. Trade का मतलब होता है कि वो स्मॉल या लार्ज क्वांटिटी में होलसेलर से खरीदता है, या ज़रूरी नहीं है होलसेलर से ही खरीदेगा, रिटेलर डायरेक्ट प्रोड्यूसर से भी खरीद सकता है। रिटेलर की मर्जी है, वो लार्ज क्वांटिटी खरीदेगा या स्मॉल क्वांटिटी खरीदेगा, उसके ऊपर होता है, उसको बोलते हैं रिटेल ट्रेड। रिटेलर भी कुछ सर्विस देता है, किसको? अब देखो हमने ये चैन में देखा था ना, रिटेलर किसको सर्विस देता है? दो लोग को देगा, या तो होलसेलर को देगा और कस्टमर को देगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि रिटेलर, होलसेलर और प्रोड्यूसर यहाँ पे साथ में दिया हुआ है, कौन सा कौन सा सर्विस देता है। तो इन्फॉर्मेशन देता है रिटेलर, क्योंकि रिटेलर डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है कस्टमर के, तो वो सप्लाई करता है इन्फॉर्मेशन किसको? होलसेलर को, ठीक है। Second, help in advertisement. अब देखो रिटेलर की दुकान के बाहर भी तो साइन बोर्ड होते हैं ना, जैसे अगर कोई वीवो का मोबाइल बेच रहा होता है तो वीवो का साइन बोर्ड होता है कि नहीं बाहर, ठीक है। तो वो रिटेलर भी एडवर्टाइजमेंट में हेल्प कर रहा है कि नहीं कर रहा है? कर रहा है ना। तो यही बात है यहाँ पे सेकंड में, ठीक है। Third is increase in creditability. Retailer कौन सा जो गुड्स बेचेगा कस्टमर्स को, ठीक है, तो कस्टमर को अगर रिटेलर रीजनेबल प्राइस में कोई गुड्स दे रहा है तो इनडायरेक्टली क्रेडिटेबिलिटी, क्रेडिटेबिलिटी मतलब कि फेमस कौन हो रहा है मार्केट में, जिसके कंपनी के गुड्स हैं वो फेमस हो रहा है, प्रोड्यूसर या होलसेलर हो रहा है ना फेमस इनडायरेक्टली, क्योंकि अगर रिटेलर रीजनेबल प्राइस में कोई गुड्स या सर्विस अपने कस्टमर को दे रहा है तो कस्टमर उस गुड्स के बारे में अच्छी अच्छी बातें करेंगे, तो इनडायरेक्टली फेमस कौन हो रहा है, वो प्रोड्यूसर हो रहा है कि नहीं, तो ये मदद रिटेलर कर रहा है। एडवांटेज, बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं रिटेलर देता है सबको, जैसे कि अपॉर्चुनिटी ऑफ सिलेक्शन। रिटेलर ना ना बहुत सारे अलग अलग कंपनी के प्रोडक्ट्स रखता है अपने दुकान में, जिससे कस्टमर को सिलेक्शन की अपॉर्चुनिटी मिलती है। अगर मुझे कोलगेट खरीदना है, अगर सॉरी मुझे टूथपेस्ट खरीदना है, तो मेरे पास बहुत सारी कंपनी का दिखाएगा मुझे वो रिटेलर, फिर मुझे जो अच्छा लगता है मैं वो चूज़ करूँगा या उसको खरीदूंगा। आया समझ में? Second, home delivery of goods. जब हम गुड्स ले लेते हैं, खरीद लेते हैं रिटेल ट्रेड में से, तो वो क्या करता है, हमारे घर तक पहुंचाता है ना, होम डिलीवरी करता है ना गुड्स की, वही है। Third, redressal of the complaints of the customer. Customer की कंप्लेन कौन सुनता है? रिटेलर सुनता है। और ये तो पॉइंट हो चुका था, किसको बोलता है रिटेलर? होलसेलर को। होलसेलर कहाँ पहुंचाता है? प्रोड्यूसर को। तो कंप्लेंट्स को अपने सही एड्रेस में पहुंचाने के लिए भी ये मदद करता है। Fourth one, sales on credit to customer. Customer को क्रेडिट में भी कभी कभार सेल करता है ये रिटेलर, क्योंकि रिटेलर डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है कस्टमर के, तो उसको कस्टमर का जो इकोनॉमिक पोजीशन होता है ना कि कस्टमर कैसा है, कितना खरीद रहा है, कितना नहीं, वो पता होता है उसको, तो वो कभी कभार कुछ कस्टमर को क्रेडिट पे भी सामान दे देता है। आफ्टर सेल सर्विस, रिटेलर बहुत सारी ऐसी सर्विस देता है कस्टमर को, गुड्स बेचने के बाद भी बहुत सारी ऐसी सर्विस देता है, जैसे कि अगर गुड्स में कोई प्रॉब्लम हुआ, कोई डैमेज है तो हम उसको वापस ले लेंगे, या फिर अगर इतने दिन में कुछ ख़राबी आ गई तो हम उसको वापस रिपेयर करके दे देंगे। That is six one is, कभी कभार हमें कोई नया मार्केट में प्रोडक्ट आता है तो हमें पता नहीं होता कि कौन सा हमें परचेस करना है, तो वो हमें बताता है कि ये क्वालिटी ज़्यादा अच्छी रहेगी, ये कंपनी ज़्यादा आप इसे भरोसा कर सकते हो, आप ये वाला ख़रीद लो। तो कभी कभार ये हमारे डिसीज़न में साथ देता है कि हमें कौन सी चीज़ें खरीदनी है। Seven, freedom from the storage of goods. जैसे ही कस्टमर को जो चीज़ की ज़रूरत होती है वो रिटेलर्स के पास जाके वो ख़रीद लेता है, तो कस्टमर को भी स्टोर करने की गुड्स की गुड्स को स्टोर करने की कोई ज़रूरत नहीं होती, कस्टमर भी उसके लिए फ्री होता है। Eight one is guidance to customer. कभी कभार होलसेलर कस्टमर को गाइड कर रहा होता है कि अभी इसके प्राइस फ्यूचर में, पर्टिकुलर प्रोडक्ट के प्राइस फ्यूचर में बढ़ जाएंगे, या इसका सप्लाई फ्यूचर में कम हो जाएगा, या फिर इसको लोग फ्यूचर में ज़्यादा यूज़ करेंगे तो इसका प्राइस बढ़ जाएगा। ये सब कुछ कुछ गाइडेंस प्रोडक्ट के बारे में वो कस्टमर्स को देता रहता है, जिसके हिसाब से कस्टमर अपने ज़रूरत के हिसाब से उसकी क्वांटिटी को ख़रीदते हैं। लिमिटेशंस, कुछ लिमिटेशंस भी हैं। देखो, अब रिटेलर्स को तो अलग-अलग कंपनी के प्रोडक्ट रखने पड़ते हैं ना कस्टमर को, तभी तो वो वैरायटी दिखाएगा कस्टमर को। लेकिन इसके लिए रिटेलर को बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होती है, मोर कैपिटल इन्वेस्टमेंट। अगर उसका दुकान नहीं चला तो उसके लिए तो लॉस हो गया बहुत बड़ा, तो इसीलिए उसको बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत पड़ती है। ये एक लिमिटेशन है, गलती है या खामी है। Second, risk of deterioration of perishable goods का मतलब होता है कि अगर आप कोई ऐसे प्रोडक्ट बेच रहे हो, फ्रूट्स हो गया, वेजिटेबल्स हो गया, मिल्क से बनी हुई चीज़ हो गई, मिल्क हो गया, तो ये सब तो पेरिशेबल गुड्स हैं, ये सब तो लंबे समय के लिए नहीं चलने वाला है। तो, तो अगर ये नहीं बिका तो ऐसा तो हो सकता है ना कि ये ख़राब हो जाएगा, हो जाएगा ना ख़राब, तो इसमें आपको लॉस होगा कि नहीं होगा? होगा। तो इसीलिए ये एक बहुत बड़ा रिस्क होता है रिटेलर्स के लिए। Risk of goods getting outdated means कभी कभार ऐसा होता है ना कि गुड्स आउटडेटेड हो जाता है, जैसे नए नए फैशन आते हैं तो हम नए नए कपड़े नए नए फैशन वाले ख़रीदते हैं, कोई फैशन पुराना हो जाता है तो हम उसको नहीं ख़रीदते हैं। अब मेरे पास जो चीज़ है वो बिकी नहीं और फिर वो बिकी नहीं रही है, उसका फैशन चला गया है, तो अब मैं क्या करूँगा, मुझे लॉस ना हो मुझे लॉस ना हो। इसमें मैं क्या करूँगा, जितने का मैंने ख़रीदा था उतने का ही बेच दूँगा, उस पर ना ही मुझे प्रॉफिट होगा ना ही लॉस होगा। या तो कभी कभार क्या करूँगा कि उससे कम दाम में बेचूँगा। पूरा गुड्स अगर मेरा ख़राब होके फेंक दूँ, इससे अच्छा मैं उसको कम दाम में बेच दूँ, तो इसमें भी तो लॉस हो रहा है ना। Fourth, risk of loss, shortage और फ्लक्चुएशन ऑफ प्राइस। अब देखो मार्केट में कोरोना के बाद प्राइस कम ज़्यादा कितनी तेज़ी से हो रहा है, तो ये मेरे को इफ़ेक्ट करेगा कि नहीं करेगा? हद से ज़्यादा अगर कम कर दूंगा तो मुझे तो लॉस होगा, होगा कि नहीं? तो इसीलिए प्राइस कम ज़्यादा होने की वजह से भी मुझे लॉस हो सकता है। फाइव, बायस। बायस जो एक वर्ड है ना, वो तुम्हारे लिए नया होगा, बिकॉज बायस का मतलब होता है पक्षपात करने वाला। पक्षपात मतलब किसी की साइड लेने वाला, ठीक है। कभी कभार रिटेलर है ना, कुछ प्रोड्यूसर के, जैसे कि वो कस्टमर को ज़्यादातर वही प्रोडक्ट देता है रिटेलर जिसके साथ, जिस प्रोड्यूसर के साथ उसकी अच्छी बनती है। जिस प्रोड्यूसर के साथ उसकी अच्छी नहीं बनती है ना, तो वो उस प्रोड्यूसर का गुड्स वो कस्टमर को ज़्यादातर रिफ़र नहीं करता है। इसीलिए वो कभी कभार कुछ प्रोड्यूसर के थ्रू पक्षपात होता है। जैसे इसका मैं अगर एग्जांपल दूं, अगर दो गलत लोग हैं, फॉर एग्जांपल इसका अगर मैं एग्जांपल दूं, दो लोग हैं आपके सामने, एक गलत है एक सही है। जो गलत वाला है वो आपका फ्रेंड है, ठीक है। तो क्या आप अभी किसका साथ दोगे? अगर आप फिर भी आपके फ्रेंड का साथ दे रहे हो तो आप बायस कहलाओगे ना, क्योंकि आप अपने फ्रेंड का साथ दे रहे हो, वो गलत है। तो इसको बोलते हैं बायसनेस। आया समझ में?
स्टूडेंट्स, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू। और पार्ट टू कमिंग सून आने वाला है, पार्ट टू के लिए रेडी रहें। तो बच्चों मिलते हैं अपने अगली वीडियो में। Bye bye.